Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे AZITHROMYCIN TABLETS के बारे में। तो हम करने वाले हैं उसकी डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी और जानेंगे उसके BASIC USE के बारे में, उसके SIDE EFFECTS वगैरह क्या होता है, DAILY DOSE वगैरह क्या होता है और किस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करता है, उसके कॉन्ट्रा इंडिकेशन एंड वार्निंग्स को भी हम सीखेंगे ये VIDEO LECTURE के अंदर डिटेल में। EXPERT LECTURE BY Amar sir, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PHARMAROCKS. Thank you for being in 2 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए STUDY MATERIAL, TEST SERIES, VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर पर से। आईफोन यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले समझिए कि AZITHROMYCIN जो टैबलेट है वो क्या है। तो AZITHROMYCIN वो एंटीबायोटिक मेडिकेशन है और उसको हम मैक्रोलाइड क्लास का एंटीबायोटिक मेडिसिन कहते हैं और ये बहुत सारे नंबर ऑफ बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो ये था उसका मेन बेसिक कॉन्सेप्ट कि AZITHROMYCIN जो है वो एंटीबायोटिक है और अलग-अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शंस जैसे कि आपको मिडल ईयर के अंदर इन्फेक्शन होता है, Strep throat होता है या फिर sore throat की जिसको हम कहते हैं थ्रॉट इन्फेक्शन होना, न्यूमोनिया के अंदर ये यूज़ किया जाता है, ट्रैवलर्स डायरिया और इंटेस्टाइनल इन्फेक्शंस जैसे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए ये AZITHROMYCIN के टैबलेट्स को हम यूज़ करते हैं। तो AZITHROMYCIN का आपने कॉन्सेप्ट समझ लिया कि ये एंटीबायोटिक है और मैक्रोलाइड क्लास का एंटीबायोटिक मेडिसिन है। उसके BASIC USE समझे तो सबसे पहले जो उसका हम BASIC USE समझे तो जो अलग-अलग रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट रिलेटेड इन्फेक्शन होते हैं उसको ट्रीट करने के लिए AZITHROMYCIN जो है वो वाइडली यूज़ किया जाता है कि जो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के कारण समझो कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर डैमेज होता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्ट होता है, तो उसके इलाज में AZITHROMYCIN जो है वो वाइडली यूज़ किया जाता है। दूसरा हम देखें तो स्ट्रेप्टोकोकल जो बैक्टीरिया होते हैं इनके इन्फेक्शंस के कारण जो pharyngitis होता है, टॉन्सिलाइटिस होता है एंड मेस्टोइडिटिस वगैरह जो होते हैं उसके इलाज में भी यूज़ करते हैं। मतलब कि जो टॉन्सिल का इन्फ्लामेशन होता है, फेरिंग्स के अंदर इन्फ्लेमेशन होता है और स्पेशली हम कहें जो, जो, जो थ्रॉट के अंदर, ओरल कैविटी के अंदर जो कई बार जो इन्फेक्शन होते हैं और वो आगे जाके फेरिंग्स तक पहुंचते हैं, आपके टॉन्सिल्स तक पहुंचती है और वहाँ पे सूजन और इन्फ्लेमेशन वगैरह होती है, तो उसके इलाज में भी AZITHROMYCIN को प्रिस्क्राइब किया जाता है। फिर जो डिप्थीरिया जो होता है, फिर जो पर्टुसिस की जिसको हम कहते हैं वूपिंग कफ, फिर टिटेनस, तो ये सब डिसीज़ के अंदर भी AZITHROMYCIN को यूज़ किया जाता है उनके इलाज में। फिर जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज है जैसे कि सिफिलिस एंड गोनोरिया की जिसको हम एसटीआई भी कहते हैं कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन या फिर डिसीजेस, तो उनके ट्रीटमेंट में भी यूज़ किया जाता है ये। लेप्टोस्पायरोसिस के अंदर, फिर reduce the infection in COVID nineteen patients कि जो कोरोना वायरस के जो पेशेंट्स हैं उनके अंदर जो इन्फेक्शन की इंटेंसिटी को कम करने के लिए, उसको रिड्यूस करने के लिए, because यहाँ पे हमें पता है कि कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स के अंदर भी ज़्यादातर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन सबसे ज़्यादा होता है कि भले वो वायरस के कारण होता है बट वहाँ पे मेन जो कोई चीज़ अफेक्ट होती है तो दैट इज़ रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट. तो AZITHROMYCIN की जो फार्माकोलॉजिकल एक्शन ये हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पर काफ़ी अच्छी है, इन्फेक्शन कम करने में हेल्प करता है। तो AZITHROMYCIN जो है वो कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स को भी दिया जाता है तो रिड्यूस द इन्फेक्शन. फिर समझे तो जो टाइफाइड फीवर होता है उसमें भी AZITHROMYCIN यूज़ किया जाता है। एंड जो न्यूमोनिया की हम कंडीशन कहते हैं और ऐसा न्यूमोनिया की जो माइकोप्लाज्मा के कारण जो होता है कि माइकोप्लाज्मा जो बैक्टीरियाज वगैरह होते हैं उनके इन्फेक्शन के कारण जिनको अटिपिकल न्यूमोनिया होता है उसके इलाज में भी AZITHROMYCIN यूज़ किया जाता है। अब समझते हैं उसकी मैकेनिज्म, मतलब कि किस तरह से ये AZITHROMYCIN काम करता है। तो किसी भी बैक्टीरिया को अपने सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है प्रोटीन सिंथेसिस करना। तो AZITHROMYCIN क्या करता है, किसी भी बैक्टीरिया के अंदर ये प्रोटीन सिंथेसिस की प्रोसेस को कर देता है इनहिबिट, जिसके कारण जो भी बैक्टीरिया होते हैं उनका आगे जाके प्रॉपर रिबोसोमल ट्रांसलोकेशन नहीं होता और ये प्रोसेस ना होने के कारण उनके अंदर जो प्रोटीन सिंथेसिस का जो प्रोसेस होता है वो इनहिबिट हो जाता है। दूसरे वर्ड में समझे तो ये मेडिकेशंस जो है वो 50 एस सब यूनिट जो होते हैं रिबोसोम्स के, वहाँ पे बाइंड होके उनकी जो इफेक्ट है वो रिड्यूस करता है। जैसे कि क्लोरामफेनिकॉल और क्लिंडामाइसिन जैसे मेडिसिन की इफेक्ट होती है कि जो 50 एस सब यूनिट के साथ बाइंड होके अपने फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं और 50 एस सब यूनिट से जो बाइंड हो जाता है ये मेडिसिन, तो क्या होता है कि जो रिबोसोमल ट्रांसलोकेशन होता है प्रोटीन सिंथेसिस प्रोसेस के लिए, तो ये प्रोसेस जो है वो कम्प्लीटली इनहिबिट हो जाता है, स्टॉप हो जाती है, जिसके कारण बैक्टीरिया का प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होता और बिना प्रोटीन के किसी भी बैक्टीरिया आगे जाके सर्वाइव नहीं कर पाता और इनकी जो है वो डेथ होती जाती है। सो, इस तरह से किसी भी इन्फेक्शन को कम करने के लिए ये AZITHROMYCIN अपना काम करता है। अब समझना जरूरी है उसके डेली डोजेस के बारे में। तो समझो कि आप 250 मिलीग्राम वाला टैबलेट यूज़ करते हैं तो 250 मिलीग्राम टैबलेट आपको तीन दिन तक लेनी होती है बीडी। बीडी मतलब कि दिन में दो बार।
So daily two tablets of 250 mg आपको लेनी रहेगी कि जब आप 250 मिलीग्राम वाला टैबलेट यूज़ कर ले, मतलब कि एक टैबलेट जो है वो आप समझे कि आफ्टरनून में लेते हैं प्रॉपर खाना खाने के बाद, तो दूसरी टैबलेट जो है वो आप नाइट में लीजिए। तो इसी के कारण देखो यहाँ पे जो आप कंटेनर देख रहे हैं उसका, तो उसमें भी टोटल छः टैबलेट दी हुई है कि ये दो टैबलेट है वो डे वन के लिए है, उसी तरह से ये वाली जो दो टैबलेट्स है वो सेकंड डे के लिए, और ये तीसरी दो टैबलेट जो है वो डे थ्री के लिए। इस तरह से दिन में दो टैबलेट लेनी होती है कि जब उसकी स्ट्रेंथ होती है 250 मिलीग्राम, और ज़्यादा से ज़्यादा तीन दिन तक ही लेना चाहिए। तीन दिन से ज़्यादा लेने से उसके डेंजरस SIDE EFFECTS वगैरह आपको हो सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा तीन दिन लेने से ही जो भी आपका इन्फेक्शन है वो क्योर हो जाता है। फिर बात करें 500 मिलीग्राम वाले टैबलेट की, तो जो 500 मिलीग्राम का टैबलेट होता है AZITHROMYCIN, उसको आपको एक ही लेना है, ओडी लेना होता है फॉर थ्री डेज। इसीलिए देखो यहाँ पे कंटेनर में भी तीन ही टैबलेट है कि ये पहला टैबलेट, ये दूसरा और ये तीसरा, तीन टैबलेट यहाँ पे दिए जाते हैं। और पेशेंट जो है वो डेली वन टैबलेट लेते हैं 500 मिलीग्राम का, तो इस तरह से उसका DAILY DOSE तैयार होता है AZITHROMYCIN का। आगे समझते हैं उसके SIDE EFFECTS. तो एपिगैस्ट्रिक पेन हो सकता है पर्सन्स को, रिवर्सिबल हियरिंग लॉस हो सकता है, मतलब कि जो कई बार कान में कम सुनाई देता है, ऐसे SIDE EFFECTS प्रोड्यूस होते हैं कि अगर कोई पर्सन काफ़ी लंबे समय तक AZITHROMYCIN यूज़ करता है और उनको एक्सेसिव डोज के अंदर या फिर ओवर डोज के अंदर आप यूज़ करते हैं तो ये हियरिंग लॉस वाले SIDE EFFECT जो है वो डेवलप होती है। फिर बात देख करें तो कुछ लोगों को हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस भी देखने को मिलती है उनके बॉडी के ऊपर। फिर वॉमिटिंग जैसा हो सकता है, नोजिया फील हो सकता है, एब्डोमिनल पेन हो सकता है पर्सन्स को, एंड कुछ केसेस के अंदर डायरिया हो सकता है कि अगर आप 500 मिलीग्राम वाला टैबलेट यूज़ करते तो कई बार डायरिया जैसी कंडीशन भी फील होती है ये AZITHROMYCIN के टैबलेट्स के कारण। तो समझो कि आपको 500 mg के टैबलेट से ये कुछ SIDE EFFECTS डेवलप होती है तो आप उसके ऑप्शन में 250 मिलीग्राम वाला टैबलेट भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये थे उसके SIDE EFFECTS. अब जानते हैं उसके कॉन्ट्राइंडिकेशन के कौन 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 से लोगों को AZITHROMYCIN यूज़ नहीं करनी। तो सबसे पहले ऐसे पर्सन की जिनको डायरिया हुआ है बट डायरिया होने का रीज़न क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल बैक्टीरिया है, तो अगर ये बैक्टीरिया के इन्फेक्शन के कारण डायरिया हुआ है आपको तो AZITHROMYCIN यूज़ ना करें, because AZITHROMYCIN की ये बैक्टीरिया ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं रहती। दूसरा, अगर आपके बॉडी के अंदर मैग्नीशियम की अमाउंट काफ़ी कम है, low amount of magnesium in your blood, उसी तरह से पोटेशियम भी आपके ब्लड के अंदर काफ़ी कम है, तो भी AZITHROMYCIN यूज़ ना करें। मायस्थेनिया ग्रेविस की कंडीशन है कि इस तरह से ये नॉर्मल पर्सन है विदाउट मायस्थेनिया ग्रेविस और ये डायग्राम के अंदर जो आप पर्सन देख रहे हैं विथ मायस्थेनिया ग्रेविस के जिसके अंदर आइस का जो पोर्शन है, चीक्स का पोर्शन है, लिप्स के आसपास के पोर्शन वगैरह पे swelling as well as damages वगैरह देखने को मिलते हैं स्किन। तो ऐसे पेशेंट्स जो है वो AZITHROMYCIN को यूज़ ना करें। फिर समझते हैं कि जिनको स्केलेटल मसल्स रिलेटेड डिसऑर्डर है उनको भी AZITHROMYCIN यूज़ नहीं करनी है। ऑलरेडी हियरिंग लॉस के जो पेशेंट होते हैं कि जैसे हमने देखा कि हियरिंग इम्पेयरमेंट हो सकता है AZITHROMYCIN के कारण, तो ऑलरेडी जिनको कम सुनाई देता है तो वो लोग AZITHROMYCIN को यूज़ ना करें। फिर टॉर्सेड दी पॉइंट, ऐसे मेडिकल कंडीशन की जिसके अंदर एबनॉर्मल हार्ट रिदम होती है कि जैसे टॉर्सेड दी पॉइंट वाले पर्सन्स का आप ईसीजी वगैरह देखोगे, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, तो इस तरह से आपको एबनॉर्मल ईसीजी जो है वो देखने को मिलेगा कि जिनकी हार्ट रिदम जो है वो काफ़ी एबनॉर्मल होती है, कई बार हार्ट बीट्स ज़्यादा होते हैं, कई बार हार्ट बीट्स काफ़ी कम होते हैं, तो ऐसे लोगों को भी AZITHROMYCIN को यूज़ नहीं करनी। तो ये था हमारा स्पेशल लेक्चर AZITHROMYCIN के बारे में। Thank you for getting this lecture, thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and video lectures PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। Android यूज़र है तो Android ऐप डाउनलोड करें, आईफोन यूज़र है तो ऐप स्टोर से डाउनलोड करें। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best.